नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पेशाब के साथ निकल जाएगा किडनी स्टोन, अपनाएँ ये दस टिप्स जो कि बेहद ही कारगर हैं स्टोन के लिए। किडनी स्टोन यानी गुर्दे की पथरी की समस्या आम होने लगी है। खान पान और अनियमित दिनचर्या के कारण लाखों लोग इसकी चपेट में आ रहे हैं। किडनी स्टोन होने पर बहुत पीड़ा होती है। यह बीमारी आनुवांशिक भी हो सकती है। पथरी होने पर कई लोग ऑपरेशन करवाना पसंद करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे घरेलू उपाय भी हैं जिन्हें अपनाकर इससे बचा जा सकता है। जब नमक और अन्य खनिज पदार्थ, ऐसे पदार्थ जो आदमी के मूत्र में मौजूद होते हैं, एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो स्टोन बनना शुरू हो जाता है। किडनी स्टोन का आकार अलग अलग हो सकता है। कुछ स्टोन रेत के दानों की तरह तो बहुत छोटे छोटे आकार के होते हैं, तो कुछ बड़े। आमतौर पर छोटे मोटे स्टोन मूत्र के जरिए शरीर से बाहर निकल जाया करते हैं, लेकिन जो आकार में बड़े होते हैं वे बाहर नहीं निकल पाते हैं। आइए हम आपको इस समस्या से निजात पाने के लिए कुछ प्राकृतिक तरीके बता रहे हैं। सबसे पहले तो अंगूर का सेवन स्टार्ट कर दें। जी हाँ, किडनी स्टोन से छुटकारा दिलाने में अंगूर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अंगूर प्राकृतिक मूत्रवर्धक के रूप में कार्य करता है क्योंकि इनमें पोटेशियम, नमक और पानी भरपूर मात्रा में होता है। अंगूर में अल्बुमिन और सोडियम क्लोराइड बहुत ही कम मात्रा में होते हैं, जिनकी वजह से इन्हें किडनी स्टोन के उपचार के लिए अच्छा माना जाता है। करेले के द्वारा, जी हाँ, करेला बहुत कड़वा होता है और आमतौर पर लोग इसे कम पसंद करते हैं, लेकिन किडनी स्टोन के मरीजों के लिए यह रामबाण की तरह है। करेले में मैग्नीशियम और फास्फोरस नामक तत्व होते हैं जो पथरी को बनने से रोकते हैं, इसीलिए किडनी स्टोन की समस्या होने पर करेले का सेवन करना चाहिए। केला खाएं। जी हाँ, स्टोन की समस्या से निपटने के लिए केले का सेवन करना चाहिए। इसमें विटामिन बी सिक्स होता है। विटामिन बी सिक्स ऑक्सलेट क्रिस्टल को बनने से रोकता है और तोड़ता है। इसके अलावा vitamin B six, vitamin B के अन्य विटामिन के साथ सेवन करना किडनी स्टोन के इलाज के लिए काफ़ी मददगार होता है। एक शोध के मुताबिक विटामिन बी की 100 से 150 मिलीग्राम दैनिक खुराक किडनी स्टोन के उपचार में बहुत फायदेमंद है। नींबू का रस, जी हाँ, जैतून के तेल के साथ नींबू का रस मिलाकर के सेवन करने से किडनी स्टोन में फ़ायदा होता है। दर्द होने पर 60 मिलीलीटर नींबू के रस में उतनी ही मात्रा में ऑर्गेनिक जैतून का तेल मिलाकर के सेवन करना चाहिए। इसके दर्द से भी आपको आराम मिलेगा। नींबू का रस और जैतून का तेल पूरे स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहता है और यह आसानी से उपलब्ध भी हो जाता है। बथुए का साग, जी हाँ, किडनी स्टोन को निकालने में बथुए का साग बहुत ही कारगर माना जाता है। इसके लिए आप आधा किलो बथुए के साग को उबाल कर छान लें। अब इसे पानी में जरा सी काली मिर्च जीरा और हल्का सेंधा नमक मिला करके दिन में चार बार पिएं, किडनी स्टोन में फ़ायदा होगा। प्याज खाएं। जी हाँ, प्याज में स्टोन नाशक तत्व होते हैं। इसका प्रयोग करके आप किडनी स्टोन से निजात पा सकते हैं। लगभग 70 ग्राम प्याज को पीस करके और उसका रस निकाल करके पिएं। सुबह खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी के छोटे छोटे टुकड़े में होकर के बाहर आने के बहुत ही अच्छे चांसेस होते हैं और निकल जाते हैं, जिसकी बदौलत आप ठीक हो जाते हैं। अजवाइन एक महान यूरिन एक्यूरेटर है और किडनी के लिए टॉनिक के रूप में कार्य करता है। किडनी में स्टोन के गठन को रोकने के लिए अजवाइन का इस्तेमाल मसाले के रूप में या चाय में नियमित रूप से किया जा सकता है। तुलसी का प्रयोग करें। तुलसी कई बीमारियों के लिए लाभदायक है। तुलसी की चाय पीने से किडनी स्टोन से निजात मिलती है। तुलसी का रस लेने से पथरी को मूत्र के रास्ते निकालने में मदद मिलती है। कम से कम एक महीना तुलसी के पत्तों के रस के साथ शहद लेने से किडनी स्टोन की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। आप तुलसी के कुछ ताज़े पत्तों को रोज़ाना चबा करके भी खा सकते हैं, यह बहुत ही फायदेमंद है। अनार का रस। अनार का रस किडनी स्टोन के खिलाफ बहुत ही अद्भुत और सरल घरेलू उपाय है। अनार के कई स्वास्थ्य लाभ के अलावा इसके बीज और रस में खट्टेपन और कसैले गुण के कारण इसे किडनी स्टोन के लिए प्राकृतिक उपाय के रूप में माना जाता है। इन उपायों के जरिए पथरी से छुटकारा पाया जा सकता है। ये उपाय काफ़ी किफ़ायती हैं और असरदार भी, लेकिन इन इलाज का फ़ायदा न हो तो बिना देरी किए चिकित्सक से संपर्क जरूर कर लेना चाहिए। हो सकता है कि आपका स्टोन जो है वो नेक्स्ट लेवल तक पहुंच चुका हो, यानी कि एंड लेवल तक हो, आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, तो इस कंडीशन में देर नहीं करनी चाहिए, डॉक्टर से परामर्श ले लेनी चाहिए। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।